हाई दिस इस मनीशा सिंग स्वावत करती हूँ आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल पर फ्रेंस आसा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आपके परिक्षा की त्यारी भी वेल इनफ बहुत अच्छे वे में चल रहे होगी तो हाजीर हूँ आप सभी के बीच एक और गवर्मेंट जॉब की अपडेट को लेके जो की डाइरेक्ट निकल के आ रही है हर्याना पुलीस की तरफ से एमेपी कॉंस्टेवल की वेकेंसी 2024 की रिगार्डिंग फ्रेंस यह जो वेकेंसी कंडक्ट कराई जाती है ना एच एससी के थ्रू कराई जाती है हर प्रियाना स्टाफ सेलेक्शन कमीशन अब एमेपी कॉंस्टेवल क्या होता है माउंटेड आम्ड पुलीस को बोलते हैं एमेपी जो घुरसवार ससस्त्र पुलीस होता है उसके लिए कॉंस्टेवल की वेकेंसी आई है इसके लिए अप्लाई करने की जो तिथी है एक अप्र नहीं किया जाएगा फ़र्म अप्लाई करने का अब बात करें कि एज की लिमिट क्या होगी तो आपका जो एज है एज अन 1st of April 2024 एक अपरील 2024 के अनुसार 18 वर्स से 25 वर्स के रिलेक्सेशन अब बारी है कि क्वालिफिकेशन क्या रिक्वार्ड है क्वालिफिकेशन आपका सिंप्ली 12 पास जो भी बच्चे सभी अप्लाई कर सकते हैं डाजन मैटर की आर्ट साइन्स या कॉमर्स है या क्या परसेंटेज है सिर्फ आपने इंटर पास कर लिया है तो इल इंडिया के काडिडेट इसके लिए इलिजीबल रहेंगे ये ग्रूप सी की पोस्ट है एच एससी का जो हरियाना स्टाफ सेलेक्शन कमिसन के थ्रूँ जो सीट यानि कॉमान इलिजीबलीटी टेस्ट ग्रूप सी वाला जिन बच्चों ने क्वालिफाई किया है ये उनके इसके लिए सिर्फ और सिर्फ मेल कैंडिडेट अप्लाई करेंगे तो अगर इसके रिगार्डिंग फुल नोटिफिकेशन आप डाउनलोड करना चाहते हो तो वह आपको मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल पर जाइए वहां से डाउनलोड करके थोरो आउट रीड कर ल ओख़िकल मेजरमेंड अपनिज़न ठेस्ट होगा उसके बाद स्किल टेस्ट होता है हर्ष राइडिंग से रिलेटर, गुर सवारव रहा है तो घुर सवारी से रिलेटर टेस्ट होगा फिर नॉलेज टेस्ट होगा जिसमें कि अफ लाइन आपका एक्जाम होगा उसके बाद dv यानि document verification फिर medical करा जाएगा उसके बाद joining letter दे दी जाएगी तो आगे हम लोग selection process को अच्छे से detail में समझेंगे लेकिन उससे पहले category wise seat और total seat के हमें बता दू आपको देखे नॉर्मली जो candidate सभी apply करेंगे general के लिए 24 seat है, SC के लिए 11 seat है, backward cast A group के लिए 8 seat है, backward cast B group के लिए 5 seat है EWS के लिए 7 seat है, अब इसमें से कुछ seat एक servicemen के लिए है मतलब यह अलग है, एक servicemen के लिए general का 5 seat होगा, SC का 2 seat, BC A के लिए भी दो और BC B के लिए भी दो टोटल पोस्ट की अगर बात करी जाए ना, तो 66 यानी 66 पोस्ट पर आपकी ये vacancy आई है तो चलिए इस पोस्ट के regarding आगे हम लोग depth में समझ लेते हैं कि selection की process क्या रहेगे पहले ही बताया है कि पहले stage पर आपका physical होता है फीजिकल में सबसे पहले क्या होता है PMT आपका सारीरिक माप दंड होता है height जो होता है general candidate के लिए क्या रहेगा 170 cm, reserved category के लिए 168 cm रहेगा chest रहेगा general के लिए 83 to 87 cm मतलब कि 4 cm का expansion चाहिए और जो reserved category के candidate है 81 to 85 इनको भी 4 cm मतलब 81 से 85 रहेगा जैनरल के लिए 83 से 87 उसके बाद आपका physical standard test तो हो चुका है P.E.T. फिर होगा आपका physical eligibility test जिसमें की race कराया जाता है तो जो normal candidate है उनके लिए क्या होगा 30 km का race होगा 12 मिनट में complete करना होगा वहीं पर एक servicemen के लिए 1 km का race होगा 5 मिनट में उनको complete करना होगा फिर आगे आपका skill test होता है physical के बाल horse riding का skill test घूर सवारी का आपका यहां पर देखा जाए कि आपको घूर सवारी आती है कि नहीं आती है 20 marks का वह test होगा इसमें भी qualify कर जाओगे तो आपका offline exam होगा return exam होगा OMR base होगा MC की यानि multiple choice questions होगे 100 questions रहेंगे 64.5 marks के लिए which means कि 1 question के लिए आपको 0.645 number दिया जाएगा अच्छी चीज इसमें यह है कि कोई negative marking नहीं रहेगा अब विशयवाई जैसे बताया है notification में general studies से होगा current affairs general science reasoning mental aptitude numerical ability agriculture animal husbandry मतलब पसू पालन से संबंधित भी पूछा जाएगा क्यूंकि घूर सबार की पोश्या तो घोरे का थोड़ा बहुत ख्याल भी रखना होगा और फिर lastly आपका computer का press में रहेगा तो यह तो हो गया कि 100 question में 64.5 marks आपको मिलेंगे साथी 20 number यहाँ पर आपको मिल जाएगा horse riding का और additional कुछ number दिया जाता है जो NCC के candidate होते हैं उनको मिलता है तीन number और जो socio economic criteria मतलब जो समाजी के आर्थिक रूप से पिछड़े candidate है उनको यहाँ पर मिलता है 2.5 marks ठीक है तो यह exam आप qualify करते हो तब जाके आपका क्या होता है आपर merit list में नाम आता है उसकी बाद आपको joining लेटर भीजी जाती है एक्जाम आपको हरियाना के ही different different districts में होगा तो और इंडिया के candidate का हरियाना में एक्जाम कराया जाएगा और उसके बाद जब आपका selection अगरा होगा तो हरियाना में sir करोगे salary क्या मिलेगी इसका आपको पता है group C का post है तो level 3 का salary मिलेगा 21,700 से शुरुवात होती है after perk से लवंचे 69,100 मतलब 70,000 के करीब आपकी salary हो जाती है so this is overall details regarding हरियाना MAP constable I hope आप समझ गया होंगे अब भी कोई doubt है confusion है तो comment करके आप पूछ सकते हो अपने सवाल otherwise वीडियो अच्छी लगी हो useful लगी हो तो एक like करना है अपने दोस्तों के साथ share कर देना है साथ ही साथ मेरे चनल को subscribe करके notification bell all पर set करके जाए ताकि सारी नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुछे तो मिलूंगे फिर से किसी government job की update के साथ till then stay tuned bye bye take care